मेवा मीठाई खोवा खाके नमकीन तुँ हसीन लागे लू हो हमरे भौजी के बहीन मेवा मीठाई खोवा खाके नमकीन तुँ हसीन लागे लू हो हमरे भौजी के बहीन माने नहीं कहनवा कुछु कहला पे लोड़ाता ये राजा गईला जब से बिदे सवादे वरा रोज चड़ाता नमस्कार भौजपुरिया जबान हम आपको छोट भाई जीतु भौजपुरिया आज हमने के जुटलबानी के अंधिरी में बहुत अच्छा प्यारा एल्बम लेके जेकर शिंगर बाने स्टार सिंगर जेपी सुपुरी मूजिक डिरेक्टर बाना राचेस दूबे जेकर मह जाए देना चाहूंगा जीतु को जेपी जी को कि इनका अलबम सुपर डूपर हिट हो सब भौजपुरी दर्सक अपना असिरबात देन को भौजपुरिया जो चलन है अगर उसाब से करेंगे तभी आना चलने वाला है पूरी टीम को बहुत सारी सौपकाना हमारी बहुत सा कोशिस करेंगे और मानी स्री पिंटु सिंग जी के जो सयोग और प्यार मिला है वो बोल भी रहे थे कि इस तरह के गाने को बनाये जा ताकि मार्केट में लोगों का एक विश्वास और उत्साह बढ़े इसको लेकर कि हम लोग जंग में आये हुए हैं और हम चाहते हैं कि सा लोग अपना अपना प्यार दे हमें आज हम लोग आठ गाने का सुभाराम करने वाले हैं मानी स्री पिंटु सिंग और टीम के द्वारा जो उधगाटन हुआ है और हमारे जो साथी हैं हमारे फ्रेंड श्री जीतु भोचपूरिया के द्वारा और इसके प्रोडूसर डारे गाइल एंटी रोमियो सासन एको माला लागत नैखे हाथ हो जाये योगी इका कैनी हमनी लथे रावन के साथ में हे जोगी हमनी लथे रावन के साथ में साइया सूती गई लेता निके चादारिया जगवले नहीं जागे ना नदी सबसे पहले मैं राजेश दुबे मुजी डारेटर आप सभी को बड़ाम और नमस्कार करता हूँ आज बड़ी खुशी का दिन है कि हमारे बड़े भाई जीतु जी और जेपी जी प्रोजेक्ट के सिंगर है जेपी जी और जीतु भाईया के द्वारा कारे को आगे बढ़ाया जा रहा है बड़ा अच्छा लगा और यह काफी अच्छा प्रोजेक्ट भुश्पूरी के लिए साबित होगा क्योंकि कुछ चीजें इसमें आज का जो दौर चल रहा है मुजिक का उसे हटके साउंड देने की कोशिश है हमारी और इसमें ऐसे मुजिक डिरेटर कंपोजर और अरेंजिमेंट का काम मैंने अपने तौर पर मैं कर रहा हूं Kudya मेरा नाम डौली सिंहँ एंड मैं पिंडू जी मैं उनकी मतलब जो भी फिल्मस है जो भी है उसमें लएक उनके साथ काम करती हो एंड मुझे ये डिरेक्शन में इंट्रेस्ट है तो सो देट डिरेक्शन सिखने के लिए मैं पिंटु जी के साथ में हूँ पुरी टीम को मेरे तब से शुप कामना है थैंक यू मैं जो ये इल्बम है अभी जेपी सुपुरी जीसमें जो सिंगर है उसका मैं प्रोड्यूसर हूँ बहुत ही बेहतरीन इसका संगित दिया है राजेश दुबे जी और मुझे उम्मीद है कि इसमें जो गाने गाये गए हैं आज के माहल के हिसाब से बहुत ही सफल और लोकप्री होंगे